हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आपके पास। भारत के अधिकांश इलाकों में लॉकडाउन है और ऐसे में कई राज्यों में लॉकडाउन के साथ साथ बिहार में भी है लॉकडाउन। बिहार के सभी 38 जिलों को लॉकडाउन किया गया है, लेकिन लोग अभी भी मान नहीं रहे हैं। बार बार NEWS TODAY DARBHANGA आपसे अपील कर रहा है कि आप घरों में रहें, स्टे होम, यानी आप अगर बाहर जाएंगे तो समझ लीजिए बीमारी अंदर आ जाएगी। आपको सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करना है और लॉकडाउन का सही मतलब, असली मतलब, असली उद्देश्य यही है। इसको हल्के में लोग ले रहे हैं। DARBHANGA में दिन भर लोगों ने एक ऐसा माहौल बनाए रखा जिसमें अधिकांश लोग सड़कों पर बेवजह घूमते नजर आए। हालांकि जब खबरें प्रसारित हुई तो उसके बाद पुलिस प्रशासन ने भी काफ़ी हरकत दिखाई। लोगों को पहले तो समझाया बुझाया गया, फिर उनके साथ सख्ती भी की गई, क्योंकि तब तक केंद्र सरकार ने राज्य सरकारों को यह स्पष्ट आदेश दे दिया था कि आप लॉकडाउन को सख्ती से लागू करवाएं। प्रधानमंत्री भी बार बार अपील करते रहे, उन्होंने ट्वीट भी किया कि लोग घरों में रहें, लॉकडाउन के मतलब को समझें। लॉकडाउन कोई सामान्य स्थिति नहीं है, यह असामान्य स्थिति है। ऐसे ही नहीं सरकारें लॉकडाउन करती हैं और जब यह लॉकडाउन हुआ है तो समझ लीजिए कितनी बड़ी बात है। रेल सेवाएं ठप हैं, हवाई सेवाओं को बंद करने का ऐलान किया गया है, संसद की कार्रवाई स्थगित कर दी गई है, कोर्ट में सुनवाई बंद कर दी गई है। वह सब इसलिए क्योंकि बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले। देश भर में 100 से ज्यादा जिलों में लॉकडाउन है, बिहार के 38 जिलों में भी लॉकडाउन है। आप अगर घर से बाहर निकले तो समझ लीजिए बीमारी अंदर आ जाएगी। इसलिए इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर किसी भी काम से बिना मतलब के आपको नहीं निकलना है बाहर, आप घरों में रहिए। DARBHANGA में दिन भर पुलिस मशक्कत करती रही लोगों को यह समझाने के लिए कि आप घरों में रहिए, आपका घर में रहना जरूरी है। पूरे बिहार में कोरोना से लड़ने के लिए जो लॉकडाउन किया गया है उसके आदेशों का अनुपालन करने हेतु कोषांगों का गठन कर दिया गया है। सभी सार्वजनिक परिवहनों को पूरी तरह से बंद करने का स्पष्ट आदेश कर दिया गया है। राज्य सरकार द्वारा राज्य में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए 31 मार्च तक सभी निजी प्रतिष्ठानों, कार्यालयों एवं सार्वजनिक परिवहन को पूर्णतः बंद कर दिया है, लॉकडाउन कर दिया है। बिहार में सरकार के मुख्य सचिव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करके लॉकडाउन आदेशों का सख्ती से अनुपालन कराने को कहा है। मुख्य सचिव ने इस बाबत कम से कम छह कोषांगों का गठन करने का निर्देश दिया है। इसमें होम क्वारंटाइन कोषांग, होम क्वारंटाइन इन्फोर्समेंट कोषांग, आइसोलेशन कोषांग, टोल फ्री नंबर 104 का ऑपरेशन कोषांग, कंफर्म मैसेज मॉनिटरिंग कोषांग एवं लॉकडाउन इन्फोर्समेंट कोषांग मुख्य रूप से शामिल हैं। जिला पदाधिकारी DARBHANGA डॉक्टर त्यागराजन एस द्वारा उपरोक्त वर्णित कोषांगों का गठन कर प्रभारी पदाधिकारियों को कर्तव्य एवं दायित्वों से अवगत करा दिया गया है।
याद रखिए, अगर आप नहीं संभले तो आप दूसरों के लिए खतरा बनेंगे, खुद के लिए तो आप खतरा बन ही जाएंगे, आप अपने परिवार, समाज, राज्य और देश के लिए भी खतरा बन जाएंगे। अगर आप घरों से बेवजह बाहर निकले तो पुलिस सख्ती भी करेगी और अगर हालात यही रहे तो कई राज्यों में जिस तरह से कर्फ्यू लगाने की कार्रवाई शुरू हो गई है तो कहीं बिहार में भी न लगानी पड़ जाए कर्फ्यू। आप एक ऐसा मैसेज दीजिए कि आप घरों में रहेंगे ताकि लोग आराम से अपने घरों में रह सकें, क्योंकि कर्फ्यू की स्थिति भी कम मुश्किल वाली नहीं होगी।